नमस्कार, मैं Deepti bundelkhandi jayeka में आज पत्ता गोभी से एक बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको आप पूड़ियों के साथ बहुत अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। ख़ास तौर से पूड़ियों के साथ ये बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पर बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक बड़ा प्याज लिया है, उसको लंबे स्लाइस में कट कर लिया। ढेर सारा यहाँ पर लहसुन है, हरी मिर्ची और अदरक, इन सभी चीज़ों को महीन कट किया है। प्याज के लंबे स्लाइस लिए हैं और मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर इस तरह से कट करके रख लिए हैं। अब मैं ले रही हूँ यहाँ पर कढ़ाई। ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनकर तैयार होती है और इस समय बच्चों के टिफ़िन की बहुत ज़्यादा चिंता होती है ना, तो ये बनाकर दीजिए, बच्चों को बहुत पसंद आएगी। जो बच्चे पत्ता गोभी बिल्कुल भी नहीं खाते हैं वो भी इसे स्वाद से खाएंगे। अब मैंने यहाँ कढ़ाई में तेल लिया और तेल को गर्म कर लिया। उसमें डाल रही हूँ मैं यहाँ पर अदरक और लहसुन। यहाँ पर अदरक लहसुन जब अच्छे से भुन जाएगा, उसमें बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा, फिर हम यहाँ पर प्याज डालेंगे और हरी मिर्ची डालेंगे। पहले हरी मिर्ची डाल देंगे तो वो जल जाएगी। इस तरह से मैंने प्याज के स्लाइस डाल दिए हैं और इनको भी हम अच्छे से भून लेंगे। जब तक ये बढ़िया सी गोल्डन नहीं हो जाती है प्याज, इसको इसी तरह से भूनना है। आंच बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करनी है। अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पर एक चम्मच मेथी दाना। कुछ लोग मेथी दाना इस रेसिपी में पहले भी डाल देते हैं, पर मैं बाद में डालती हूँ क्योंकि मेथी दाना एकदम से गर्म तेल में जाता है और वो काला हो जाता है, तो फिर उसका टेस्ट मुझे अच्छा नहीं लगता है। आप इस तरह से डालकर देखिएगा, इस मेथी दाना का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। अब इन सभी चीज़ों के भुनने के बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हरी मिर्ची। हरी मिर्ची को बिल्कुल लास्ट में डाला है ताकि मिर्ची हरी भी दिखती रहे और अच्छी भी लगे खाने में। अब मसालों की बारी आती है तो मैंने एक चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर लिया है, एक चम्मच मिर्ची पाउडर, मिर्ची आप अपने स्वाद के अनुसार भी ले सकते हैं, और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। साथ में यहाँ पर नमक ले रही हूँ स्वाद के अनुसार। अब इन सभी मसालों के साथ ले रही हूँ मैं एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। ये कड़वी नहीं होती है, बस इसका अच्छा सा कलर आ जाता है। तो इस तरह से बिना पानी डाले ही मसालों को मैं भून रही हूँ और यहाँ पर मैंने बहुत अच्छे से मसाले भून लिए हैं। मसालों को हम अच्छे से भूनेंगे। उसके बाद यहाँ पर डाल रही हूँ मैं टमाटर। तो टमाटरों को भी हमें अच्छे से पका लेना है। इस तरह से सभी चीज़ों के साथ मिक्स कर दिया मैंने और अब मैं टमाटरों को भी बढ़िया से पका रही हूँ इस तरह से। आप चाहें तो थोड़ी देर के लिए इसको लिड से कवर कर सकते हैं ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। हमें इनको बहुत अच्छे से उसमें मसलना नहीं है कि हम इनको बहुत ज़्यादा एकदम से ठोक पीट कर मिक्स कर दें, उसमें स्लाइस रहने चाहिए इस तरह से टमाटर के। तो मैंने थोड़ी देर के लिए ढक दिया था। ये देखिए आप, कितना अच्छा कलर भी आ गया है और टमाटर भी हमारे पक गए हैं।
अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, मसाले अच्छे से भुन गए हैं, टमाटर भी पक गए हैं। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज के आलू लिए थे, कच्चे आलू हैं ये, इनको मैंने यहाँ पर इस तरह से डाल दिया है। पानी में डालकर रख दिया था ताकि ये काले ना पड़े। और अब इस तरह से मिक्स कर रही हूँ मैं मसाले के साथ आलू। तो यहाँ पर बनकर तैयार हो जाएगी हमारी ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी सी रेसिपी। इसको इस तरह से अच्छे से मिक्स कर दीजिए ताकि आलू में मसाला बहुत अच्छे से लग जाए। और उसके बाद अब यहाँ पर हम डालेंगे जो हमने इस तरह से कट करके रखा है पत्ता गोभी। तो यहाँ पर ये बन रही है आलू और पत्ता गोभी की बहुत ही ज़बरदस्त सी सब्ज़ी, जो बिल्कुल अलग तरीके की बनकर तैयार होती है। इसको बनाना बहुत आसान है, पर ये बिल्कुल सादा सिंपल सी है, खाने में बहुत टेस्टी है। तो इसको हम इस तरह से ढक देंगे ताकि पत्ता गोभी है वो यहाँ वहाँ ना जाए और पहले हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद हम इसको मसालों के साथ इस तरह से मिक्स करेंगे जो हमने आलू और मसाले डाले हैं। इस तरह से आप ये पत्ता गोभी बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। ख़ास तौर से बच्चों के टिफ़िन में दीजिए, उनको पूड़ियों के साथ बहुत ही पसंद आएगा। और बहुत ज़्यादा मसाले भी नहीं लगते हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा मसाले हैं या बहुत ज़्यादा झंझट वाली ये सब्ज़ी है। बहुत ही आराम से बनकर तैयार हो जाती है। और यहाँ पर इस तरह से मैंने इन सभी चीज़ों को मिक्स कर दिया है। और आंच को यहाँ पर धीमा करेंगे, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, ये भाप में ही पककर बहुत अच्छी तैयार होती है। बस इसको बीच-बीच में आप चलाते रहिए। लोहे की कढ़ाई में बना रहे हैं तो और भी ज़्यादा टेस्टी बनती है ये। इस तरह से बढ़िया सा इसको चलाते जाइए और इसको अच्छे से हमें पका लेना है जब तक हमारे आलू नहीं पक जाते हैं। मैं बहुत ज़्यादा टमाटर नहीं पकाती हूँ, बहुत ज़्यादा पत्ता गोभी भी नहीं पकाती हूँ। मैं इस तरह से बनाती हूँ और बहुत अच्छी बनकर तैयार होती है। आप एक बार बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको भी ये ज़बरदस्त रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पर थोड़ा सा देख रही हूँ मैं कि आलू पके हैं या नहीं। दो मिनट के लिए मैंने इसको और इस तरह से कवर कर दिया है। और यहाँ पर दो मिनट बाद देखिए आप कितनी बढ़िया सी भुनकर तैयार हुई है हमारी ये पत्ता गोभी और आलू की ये रेसिपी। बहुत अच्छी लगती है। मैंने इसमें ज़रा सा भी पानी नहीं डाला है क्योंकि पत्ता गोभी खुद ही पानी छोड़ता है। और यहाँ पर अभी गर्म है, देख लीजिए, फिर भी मैंने इस तरह से किया तो आलू हमारा आराम से मसल गया है।
तो इसके ऊपर आपको अगर धनिया पसंद है तो धनिया डाल दीजिए, नहीं धनिया अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप यहाँ पर कसूरी मेथी डाल दीजिए, उसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। मैंने यहाँ पर डाल दिया है हरा धनिया और इस तरह से बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर करके कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। वीडियो पूरा देख रहे हैं और रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जो भी मैं इजी सिंपल टेस्टी बनाती हूँ वो आपकी किचन तक पहुँचता रहे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कितना बढ़िया कलर आया है और ये बहुत ही टेस्टी लाजवाब है। जिसको पत्ता गोभी बिल्कुल नहीं पसंद है ना, वो भी इसे बहुत स्वाद से खाएंगे, ये उन्हें भी बहुत पसंद आएगी। ख़ास तौर से इसे आप सफ़र में ले जाइए, बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनकर तैयार होती है। तो मैंने तो सुबह सुबह इसे अपनी बिटिया रानी के लंच बॉक्स के लिए बनाया है। तो अभी जा रही हूँ मैं गर्मा गर्म पूड़ियाँ सेकने उनके लिए और इसको उनके लंच बॉक्स में दे रही हूँ मैं, उनको बहुत अच्छी लगेगी। तो आप भी अपने बच्चों के लिए बनाइए और मुझे बताइए कि आपने मेरे तरीके से ये बनाई तो आपको कैसी लगी।